तो देश के अलग अलग हिस्सों में कुदरत का कहर जारी है। पिछले कई दिनों में देश में बारिश और बाढ़ के चलते जनजीवन अस्त व्यस्त हो चुका है। उत्तरप्रदेश, उत्तराखंड, कर्नाटक, गुजरात, महाराष्ट्र, केरल हर जगह कमोवेश एक जैसे ही हालात हैं। देश के करीब नौ राज्य बाढ़ की चपेट में हैं। केरल से कर्नाटक तक और गुजरात से महाराष्ट्र तक कुदरत ने कोहराम मचा रखा है। मूसलाधार बारिश की वजह से दक्षिण डूब रहा है, जबकि पश्चिमी राज्यों में भी चीख पुकार मची हुई है। देश के नौ राज्यों में बाढ़ से अब तक दो सौ इक्कीस लोग जान गंवा चुके हैं, सैकड़ों लोग लापता हैं। केरल में पिछले साल भी बाढ़ ने जानलेवा तबाही मचाई थी। कहीं किसी ने अपने आशियाने को ताश के पत्तों की तरह ढहते देखा तो किसी ने अपनों को खोया। देश के अलग अलग हिस्सों में कुदरत का कहर बरप रहा है।
कुदरत की विनाश लीला, जब बादलों को आया गुस्सा, गुस्से में बरसने लगे मेघ, जलमग्न हुई जमीन, बारिश में डूबे आशियाने, ताश के पत्तों की तरह ढह गया मकान। Monsoon की मेहरबानी बनी आफत, कुदरत ने मचाया कोहराम।
तो शहर शहर से आ रही कुदरत के कहर की तस्वीरें आपको दिखाएंगे। सबसे पहले चमोली आपको लेकर चलते हैं, जहां एक बार फिर से बादल फटने से तबाही हुई। बांजबगड़ गांव में बादल फटने से मकान जमींदोज हो गए, तो वहीं नंदाकिनी नदी में उफान आने से एक मकान नदी में समा गया, जबकि कई और मकानों को भी खतरा है। वहीं बादल फटने से छह लोगों की मौत भी हो चुकी है।
चमोली में फिर से आसमानी आफत, लोगों पर बरपा कुदरत का कहर, आसमान से बरसे बर्बादी के बदरा। तस्वीरें देखकर ही अंदाजा लगाया जा सकता है कि चमोली में हालात कितने खराब हैं। इस मकान को देखिए, यह मकान ताश के पत्तों की तरह ढह गया।
देखते ही देखते एक मकान नदी में समा जाता है। मकान के छत पर रखा सामान भी नदी में समा गया और नदी का बहाव इतना तेज है कि नदी में गिरते ही मकान का मलबा कहां गया चंद सेकंड्स में पता भी नहीं चला। ये तस्वीरें लोगों के दिलों में खौफ पैदा कर रही हैं। जून दो हज़ार तेरह की आपदा के बाद ये पहला मौका है जब इतनी डरावनी तस्वीरें आई हैं। यही वजह है कि लोगों को डर है कि कहीं इस बार भी कुदरत की विनाश लीला का सामना ना करना पड़े।
बहुत बड़ा नुकसान हो गया है घाट ब्लॉक में, घाट मार्केट में तीन चार दुकानें बह गई है, एक बड़े खतरे में है, उसका सीन आप देख रहे होंगे।
दहशत ऐसी कि लोगों ने अपनी दुकानों और घर खाली करने शुरू कर दिए। लोगों को आशंका है कि अगर नदी में पानी और बढ़ा तो हालात बिगड़ सकते हैं।
बादल फटने से तीन दुकानें बह चुकी है और दो मकानें अभी बहने वाली है और यहाँ पे जो है कि एक दहशत का माहौल है। और बांसबगड़ में एक गौशाला दबने से वहाँ पे दो आदमी की मरने।
घाट बांज बगड़ मोटर मार्ग पर गरनी गांव में पहाड़ फटने से तबाही हुई। पानी के साथ आए बहकर मलबे में दो वाहन और एक मकान दब गया। राहत बचाव की टीमें मलबा साफ करने में जुटी हुई हैं। मोक्ष नदी के उफान पर होने से कई मकानों को खतरा है। जिले में भूस्खलन के कारण चौदह रोड बंद है। लक्ष्मण सिंह, चमोली, ABP Ganga.
वहीं देवभूमि में मौसम विभाग ने दो दिनों तक कुदरत के कहर का अलर्ट जारी किया है। उत्तराखंड के सात जिलों में भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई है। राजधानी देहरादून सहित चमोली, टिहरी, पौड़ी, नैनीताल, रुद्रप्रयाग और उत्तरकाशी में लोगों को सतर्क रहने को कहा गया है। साथ ही इन जिलों के सभी अधिकारियों और आपदा प्रबंधन विभाग को भी अलर्ट भेजा गया है। इसलिए तो हम कह रहे हैं कि सावधान, तबाही अभी बाकी है।
जल प्रलय से खंड खंड हुआ उत्तराखंड। उत्तराखंड में जल प्रलय से भारी तबाही। अनेक पहाड़ों को तोड़ रहा भूस्खलन।
उफनती नदियां चीर रही पहाड़ का सीना। जल प्रलय के आगे बेबस उत्तराखंड। जल प्रलय में सहमी जिंदगी। उत्तराखंड में बारिश ने अब तक हर तरफ कोहराम मचाया है। कहीं सड़कें टूट रही हैं तो कहीं भूस्खलन हो रहा है, कहीं घरों में मलबा घुस रहा है। हर साल बारिश के मौसम का बेसब्री से इंतजार किया जाता है, लेकिन जब भी ये बारिश का मौसम आता है उत्तराखंड के लिए भारी आफत लेकर आता है। उत्तराखंड में अब तक Monsoon भारी तबाही मचा चुका है। उत्तराखंड का ऐसा कोई जिला नहीं है जो इस तबाही से अछूता हो।
अभी जो उत्तराखंड सरकार ने मौसम की जो दी है अभी, उस पर सर मैं चाहूँगा कि चारों हर तरफ उत्तराखंड में मतलब सरकार पूरी कोशिश करे कि बच्चों के लिए मतलब हर सुविधा दे कि भाई मौसम विभाग जहाँ भी मतलब वो कर रहा है भाई उसमें थोड़ा सहयोग करे सरकार ना, बच्चों को ताकि तकलीफ ना हो। पहाड़ी क्षेत्रों में बड़ी समस्या हो रही है सर। अभी हमारे गांव में मतलब बड़े बड़े नाले जा रहे हैं तो बच्चों के लिए सुविधा नहीं है थोड़ी ना, उस पर सरकार थोड़ा फोकस करना होगा सर।
भूस्खलन का कहर। उत्तराखंड की पहाड़ियां इस बारिश में दरक रही हैं, टूट टूट कर गिर रही हैं। लैंडस्लाइड जोन सक्रिय हो गए हैं। जान हथेली पर रखकर आवाजाही करने को लोग मजबूर हैं। पहाड़ों पर भारी बारिश से जहां भूस्खलन की घटनाओं में लगातार इजाफा हो रहा है, तो वहीं चारधाम यात्रा पर भी इसका असर पड़ रहा है।
इतने बारिशें हो रही है, इतने भूस्खलन हो रहे हैं, जो मतलब इतना नुकसान हो रहा है, कहीं बकरियां मरी हैं, हज़ार हज़ार बकरियां मरी हैं, कहीं आदमी मर रहे हैं, दब रहे हैं। कुछ तो वो होना चाहिए, तो आपदा है, लेकिन शासन प्रशासन को इसके बारे में तैयार रहना चाहिए हर टाइम, कहीं भी हो। और हो सके तो गांव के निवासी आसपास के गांव जो है तुरंत उसमें, अब उन्हें तो जो एम डी आर एफ है क्या है वो उनको तो देर लगेगी जाने में, या पुलिस फोर्स को देर लगेगी जाने में। वहाँ के पब्लिक को सपोर्ट करना चाहिए, गांव वालों को सपोर्ट करना चाहिए, तब तक जो है जिसकी जान बच सके, जिसमें दबे हैं मलबे में उसमें जान बच सके। इसलिए हमें यही उम्मीद करनी चाहिए। शासन प्रशासन तो तभी हाथ बढ़ाएगा जब वहाँ पहुँचने का साधन होगा। पता चला कि सड़क बंद है, कैसे जाएंगे? हेलीकॉप्टर उतरने से रहा ऐसे जगहों पे, जैसे टिहरी में ठेड़ गांव में हुआ जो बहुत बुरा नुकसान हुआ।
नदियों का रौद्र रूप, पहाड़ से लेकर मैदान तक Monsoon का ये कहर देखिए। नदियों का ऐसा रौद्र रूप देखिए। प्यास बुझाने वाली, जमीन को सींचने वाली नदियां आज डरा रही हैं। आज ये शांत नहीं है, आज ये दहाड़ रही हैं। मानो कह रही हो कि जो कोई भी इनको छेड़ने की कोशिश करेगा वो तहस नहस हो जाएगा। कई घर अब तक ये बाढ़ अपने आप में समेट चुकी है। लोग बेघर हैं और परेशान भी।
मौसम विभाग से मतलब मेरी सरकार से निवेदन है कि हमारे यहाँ जो भी स्कूल्स है, और आजकल मौसम का आपको पता ही है, रोज़ बारिश हो रही है, कंटिन्यू बारिश हो रही है, जिससे हमारे जो बच्चे हैं स्कूल जाने में बड़ी दिक्कत हो रही है सर। नाले बह रहे हैं और मतलब कई सारे नाले बह रहे हैं जिससे बच्चों को स्कूल जाने में दिक्कत हो रही है। तो मेरा सर उनसे ये रिक्वेस्ट है कि उसमें आप मतलब हमारे जो बच्चे हैं जितनी भी मतलब जो सरकारी जो सुविधाएं मतलब आपको देनी चाहिए, जिससे कि हमारे जो बच्चे हैं कई सारी जो दिक्कतें हैं उनको मतलब फेस ना करना पड़े।
अब इस तस्वीर को ही देख लीजिए। सड़क के ऊपर से उफनती नदी बह रही है। नदी की गर्जना सुनकर आदमी थर्रा जाए। नदी पार जाना लोगों की मजबूरी है। ऐसे में उफनती नदी को लोग पार कर रहे हैं। एक छोटा सा नाला जब उफान पर आ जाए तो कितना भयावह हो जाता है, इसकी एक तस्वीर आपने देखी। लेकिन प्रदेश में गंगा, यमुना, अलकनंदा, मंदाकिनी और कोसी जैसी नदियों का जलस्तर बढ़ गया है। ये नदियां या तो खतरे के निशान पर हैं या उससे ऊपर बह रही हैं। मैदानी इलाकों में जल भराव, पहाड़ तो पहाड़, मैदानों में भी हाल बेहाल है। मैदानों में पानी शांत जरूर नजर आता है, मगर इसने शांति से लोगों के जीवन में खलबली मचा रखी है। कहीं घरों में घुसा पानी तो कहीं जल भराव से दिक्कतें। मैदानी इलाकों में भी लगातार हो रही बारिश ने हर जगह जल भराव से आम लोगों का जीवन अस्त व्यस्त कर दिया है।
मौसम विभाग ने उत्तराखंड में सात जिलों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है और जो अड़तालीस घंटे आने वाले हैं ये उत्तराखंड में भारी बारिश की चेतावनी मौसम विभाग ने दी है। लगातार उत्तराखंड में बारिश हो रही है। आप मौसम भी देख सकते हैं कि इस बार जो है बारिश का मौसम फिर से बन चुका है और पहाड़ी इलाकों की अगर बात करें तो वहाँ पर लगातार बारिश हो रही है। इसी बारिश के बीच कुछ दिन पूर्व ही लगातार बादल फटने की घटनाओं की बात करें या फिर लैंडस्लाइडिंग की बात करें, तमाम ऐसी घटनाओं से पूरा उत्तराखंड में जो है दहला है। और उत्तराखंड में हमने देखा कि लगातार इस तरीके से जब भी Monsoon अपना कहर बरपाता है तो पहाड़ों से लेकर मैदान तक लगातार तेज बारिश के बीच बहुत बड़ा नुकसान भी देखने को मिलता है। अब आने वाले अड़तालीस घंटे मौसम विभाग ने आपदा प्रबंधन तंत्र को अलर्ट पर रखा है और साथ ही मौसम विभाग ने सभी लोगों को भी ये हिदायत दी है कि वे इस बारिश के दौरान सुरक्षित स्थानों पर रहें। कैमरामैन क्रिस्टोफर लॉरेंस के साथ मैं रवि कैंतुरा, ABP Ganga, देहरादून।
लगातार हो रही बारिश से गलियों से लेकर घरों तक, पहाड़ से लेकर मैदान तक सब जगह पानी ही पानी है। सड़कें पानी से लबालब हैं, जिसने लोगों का घरों से निकलना तक मुहाल कर दिया है।
सर देखते हैं कि जैसा कि उत्तराखंड सरकार ने अभी दो दिन तक बहुत ही ज़्यादा हाई अलर्ट किया है कि जिस तरह से बारिश हो रही है और लगातार दूर दराज के क्षेत्रों में जिस तरह से स्लाइडिंग एरिया है काफ़ी मतलब और स्कूलों का जो प्रॉब्लम्स है वो बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा है। जिस तरह से अभी मतलब दो दिन पहले ही एक गाड़ी का जो एक्सीडेंट जिसमें नौ बच्चों की मौत हो गई थी, तो सबसे बड़ी वजह यही है कि आपका पूरा ये यातायात है वो बिल्कुल ही बंद है और इस पर सरकार को बिल्कुल एक मतलब अच्छे तरीके से काम करना चाहिए और जिससे कि फ़ायदा हो सके।
अब तक की बारिश ने उत्तराखंड को खंड खंड करने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी है और अब मौसम विभाग ने अगले अड़तालीस घंटे उत्तराखंड पर भारी बताए हैं। उत्तराखंड पर अगले अड़तालीस घंटे भारी। मौसम विभाग की भविष्यवाणी, भारी बारिश का जारी किया अलर्ट। सात जिलों में होगी भारी बारिश। आने वाले कुछ घंटों में प्रशासन का इम्तिहान। अगले अड़तालीस घंटे के लिए उत्तराखंड के सात जिलों में मूसलाधार बारिश का यह अलर्ट जारी किया गया है, जिसमें देहरादून, चमोली, टिहरी, पौड़ी, नैनीताल, रुद्रप्रयाग और उत्तरकाशी जिला शामिल है।
देखिए, अभी उत्तराखंड में आज अनेक स्थानों पे तथा अगले चार दिनों में अधिकांश स्थानों पे हल्की से मध्यम वर्षा होगी। तो आने वाले चार पाँच दिनों में जो उत्तराखंड में Monsoon एक्टिव होने जा रहा है, इसके चलते उत्तराखंड में कहीं कहीं विशेषकर चमोली, रुद्रप्रयाग, उत्तरकाशी, देहरादून, पौड़ी, नैनीताल जनपदों में भारी से बहुत भारी वर्षा की संभावना है, खास करके ग्यारह बजे ग्यारह तारीख से लेकर के चौदह तारीख के बीच में। तो इसके चलते देखा जाएगा जो नदियों में जो जल स्तर है वो अभी जितना है उससे और बढ़ने की उम्मीद है।
मौसम विभाग ने अब तक हर कदम पर प्रशासन को आगाह किया है। मौसम विभाग ने जितनी भी चेतावनियां जारी की हैं वो लगभग सटीक साबित हुई हैं। ऐसे में एक बार फिर मौसम विभाग के इस अलर्ट से प्रशासन तो अलर्ट है, साथ ही लोगों को भी अलर्ट रहना होगा। Bureau report, A B P Ganga.
तो उत्तराखंड में बारिश का कहर जारी है। सोमवार सुबह से ही देहरादून में जोरदार बारिश हो रही है। मौसम विभाग ने उत्तराखंड में सोमवार से बुधवार तक भारी बारिश का अनुमान जताया था। खासतौर पर सात जिलों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया था। बारिश के कारण कई जिलों में पहाड़ दरकने का भी सिलसिला जारी है। भूस्खलन के कारण सौ से अधिक रास्ते बंद हो चुके हैं।
उत्तराखंड में Monsoon का कहर लगातार जारी है। क्या पहाड़ क्या मैदान, सब जगह पानी ने हाहाकार मचाया हुआ है।
हाँ।
जहां पहाड़ों में हो रही लगातार बारिश से पहाड़ खिसक रहे हैं तो भूस्खलन से अब तक कई लोगों ने अपनी जान भी गंवा दी है। वहीं कई जगह मकान से लेकर सड़कें क्षतिग्रस्त हो चुकी हैं। चारधाम यात्रा बुरी तरह प्रभावित हो चुकी है तो नदियां खतरे के निशान पर बह रही हैं। राजधानी समेत मैदानों में जबरदस्त जल भराव हो रहा है। बात राजधानी देहरादून की करें, बीती रात से हो रही राजधानी की बारिश ने सड़कों से लेकर गलियां पानी पानी कर दी है। आमतौर पर शांत रहने वाली राजधानी की नदियां अपने उफान पर चल रही हैं, तो प्रशासन ने नदी नालों के किनारे रहने वाले लोगों को सतर्क रहने के निर्देश भी जारी कर दिए हैं। उत्तराखंड में Monsoon का कहर जारी है। बात उत्तराखंड की राजधानी देहरादून की करें तो राजधानी में बीती रात से हो रही बारिश ने नगर निगम के दावों की पोल भी खोलकर रख दी है। जगह जगह पानी और जल भराव ने लोगों की परेशानियां बढ़ा दी हैं। देहरादून में भी पूरे उत्तराखंड की तरह जमकर बारिश हो रही है। बीती रात से बारिश आफत बनकर बरस रही है। यहाँ पूरी राजधानी पानी पानी हो चुकी है।
इसने लोगों की मुश्किलें बढ़ा दी तो सड़कों और चौराहों पर जबरदस्त जल भराव ने गाड़ियों की रफ्तार पर ब्रेक लगा दी है। ट्रैफिक व्यवस्था अस्त व्यस्त हो चुकी है। वहीं पैदल चलने वालों को भी खासी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है।
हमने ग्यारह और बारह तारीख के लिए येलो अलर्ट वॉच में रखा गया है और तेरह और चौदह का अलर्ट रखा गया है ऑरेंज कलर में। तो उस दौरान जो Monsoon एक्टिव हो जाएगा उस दौरान वर्षा भी ज़्यादा, मतलब उत्तराखंड में अधिकांश स्थानों पर वर्षा भी देखी जाएगी।
सरकार हर साल दावे तो करती है, पर जमीनी हकीकत कुछ और ही रहती है। ऐसे में खास तौर पर नदी नालों के किनारे रहने वाले लोगों की मुश्किलें बढ़ गई हैं। राजधानी की छोटी नदियां और नाले अपने उफान पे चल रहे हैं। ऐसे में प्रशासन और पुलिस की तरफ से उनको सचेत किया जा रहा है। मौसम विभाग के अलर्ट ने लोगों की मुश्किलें और बढ़ा दी हैं। लोग दहशत में हैं। मौसम विभाग की तरफ से ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया। मौसम विभाग की माने तो आने वाले कुछ दिन अभी बारिश इसी तरीके से होते रहेंगे, जिसका मतलब साफ है कि लोगों को फिलहाल इस आफत की बारिश से राहत नहीं मिलेगी। देहरादून से रवि कैंतुरा, ब्यूरो रिपोर्ट, ABP Ganga.
और इसी के साथ हमारी खास पेशकश में बस इतना ही। आप देखते रहिए ABP Ganga.